Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi और आज मैं आपके सामने मोस्ट डिमांडिंग टॉपिक लेके आ गया हूँ। बहुत दिनों से इस पे डिबेट थी, बहुत लोग कमेंट बॉक्स में लिख भी रहे थे सर हमारे एग्जाम आ रहे हैं और Science & Technology जो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है उसमें Current Affairs में बहुत सारी चीज़ें न्यूज़ में, बहुत सारे स्पेस मिशंस जा रहे हैं, चैट जीपीटी न्यूज़ में है, बहुत सारी चीज़ें न्यूज़ में है। तो उसको अगर मैं एक सिंगल Lecture में करा दूं तो यही डिमांड थी और वही Lecture मैं आपके सामने लेके लेके आ चुका हूं। That is Science & Technology January 2023 से लेके जून 2023 तक जितनी भी इंपॉर्टेंट साइंस एंड टेक से रिलेटेड इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं वो मैं आपको सिंगल Lecture में करा दूंगा। इस Lecture को जरूर देख के जाइए क्योंकि आजकल एग्जाम में साइंस और टेक से क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आते हैं। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस Lecture को। सबसे पहले जो चीज़ें न्यूज़ में एक एक करके डिस्कस करते आते हैं। Uh, सबसे पहले न्यूज में थी that is NISAR. Okay, what is this NISAR? N I S A R. Full form बता देता हूं, that is N से नासा, आई से ISRO, NASA ISRO synthetic aperture radar. Remember ये इसका फुल फॉर्म है। ये है क्या? It's an earth observation satellite. Okay, question ये पूछा है निसार किन दोनों ने मिलकर बनाया हुआ है, तो आंसर है नासा और इसरो। याद है नासा यूएस बेस्ड है तो यूएस एंड इंडिया, तो नासा एंड इसरो ने मिलकर इसको बनाया, याद रखिएगा। और ये सैटेलाइट जो है वो लॉन्च होने वाली है इंडिया से कब? सितंबर 2023 में। तो ये देखिए न्यूज में आ जाएगी सितंबर में, मैंने अभी से आपको बता दिया क्योंकि ये बार बार न्यूज में चल रही है। ओके, इसरो की अगर मैं बात करूं तो बेसिक तो पता होगा आपको, आई होप कि इसरो के चेयरमैन कौन है, एस सोमनाथ है एट प्रेजेंट। इसरो फॉर्म कब हुआ था? 15 अगस्त को। 15 अगस्त डेट तो हम याद ही रखते हैं, अपना इंडिपेंडेंट डे है। तो 15 अगस्त 1969 में इसरो फॉर्म हुआ था, याद रखना आपको। और इसरो के फाउंडर कौन है? That is Vikram Sarabhai. Okay, तो ये कुछ बेसिक इसरो की इंफॉर्मेशन मैंने आपको दी, बट ये चीज याद रखना है that is regarding NISAR satellite. Okay, चलिए next important science and tech के लिए इंपॉर्टेंट क्या होगा? That is sky air. ये स्काई एयर क्या है मैं बताता हूं है क्या। देखो स्काई एयर एक कंपनी है, एक Gurugram based drone solution provider है, मतलब एक कंपनी है, गुरुग्राम बेस्ड कंपनी है, ठीक है, जो ड्रोन पर वर्क करती है, ऐसे याद रखना है। अब ये क्यों न्यूज में है? क्योंकि स्काई एयर ने लॉन्च किया है इंडिया का first traffic management system. Okay, याद रखना आपको। और किसके लिए? फॉर ड्रोन्स के लिए। तो ड्रोन आपने I think उड़ते हुए देखा होगा, यूट्यूब वगैरह पे भी देखते रहते होंगे आप। तो याद रखिए ड्रोन के लिए फर्स्ट ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम बनाने वाली कंपनी बन गई है। और एक बात याद रखना, इसका नाम क्या रखा वो भी मैं आपको बताता हूँ। इस कंपनी ने सॉफ्टवेयर बनाया है जहां पर आप ड्रोन ऑपरेटर्स जो हैं वो अपने प्लान रूट्स कर सकते हैं, क्योंकि ट्रैफिक मैनेजमेंट पूरा इन्होंने बनाया हुआ है। तो किस तरह आपको प्लान रूट करना है अपने ड्रोन उड़ाने के लिए, ठीक है, फ्लाइट प्लान्स कर सकते हैं, रिस्क क्या होगी, वो सारी चीज़ें जो हैं वो इन्होंने प्रॉपरली सिस्टम डेवलप कर दिया है। इस सिस्टम का नाम उन्होंने रखा क्या वो भी बता देता हूं मैं आपको, स्काई यूटीएम। क्या नाम है? स्काई की कंपनी का नाम है, तो स्काई यूटीएम रखा है। यूटीएम का फुल फॉर्म क्या होगा? यूटीएम का फुल फॉर्म है unmanned air traffic management system, जो कि किसने बनाया? स्काई ने बनाया है, याद रखिएगा। तो अभी नितिन गडकरी आप देख रहे हैं इसका इनॉग्रेशन भी करने आए, तो this is important. पूछा जा सकता है कि अभी रिसेंटली बनाया गया है तो किस कंपनी ने बनाया, तो आंसर याद रखना है स्काई एयर ने। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है दैट इज इसरो का S S L V D two. ये क्या है? अब ये सब टर्म्स तो बड़े कंफ्यूजिंग होते हैं, आप देख रहे होंगे स्पेस में ऐसी डी टू एल टू पता नहीं क्या क्या न्यूज़ में घूम रहे हैं और कंफ्यूज हो गए आप। आज Lecture में सारा चीज़ क्लियर कर दूंगा, इसलिए Lecture को एंड तक जरूर देखना अगर आप साइंस एंड टेक को मार्क्स में साइंस एंड टेक को स्कोर करना चाहते हो तो। और एंड में मैं एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी दूंगा, याद रखना है। तो इसरो का S S L V D two है क्या, मैं फुल फॉर्म बताता हूँ। एस एस एल वी क्या है पहले बताता हूँ, that is small satellite launch vehicle, ठीक है, ये तो इसका फुल फॉर्म हो गया। अब ये डी टू क्या है, तो याद रखिएगा ये सेकंड था। फर्स्ट डी वन जो था वो फेल हो गया था, इंडिया ने डी वन मिशन को भी लॉन्च किया था बट वो फेल हो गया था, याद रखना वो क्या था, फेलियर था। बट डी टू अभी लॉन्च किया है इसी इन्हीं सिक्स मंथ के बीच में और इट वॉज अ सक्सेस, पहली बात तो ये। और S S L V D two की मैं बात करूं तो इसकी कैपेसिटी कितनी है, इसकी कैपेसिटी थी 500 केजी तक के लोड को ले जा सकता है। कहां पर? लो अर्थ ऑर्बिट तक 500 केजी के पेलोड को ये ले जा सकता है। अब अभी जो एस एस एल वी जो स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है, इसका डी टू मिशन हुआ जो सक्सेसफुल भी रहा। इसके अंदर याद रखिएगा इस रॉकेट ने अटेम्प्ट किया तीन सैटेलाइट्स को ये ले गया। तीन सैटेलाइट्स कौन कौन से थे वो भी बताता हूं। इसरो का ई ओ एस जीरो सेवन पहला सैटेलाइट, दूसरा यूएस कंपनी का याद रखिएगा एंटरेस फर्म है, उसका सैटेलाइट का नाम था जेनस वन, वो ले गया था। और third Chennai based space startup है जिसका नाम है स्पेस किड्स, उनका सैटेलाइट जिसका नाम था आजादी सैट टू। तो याद रखना तीन सैटेलाइट हैं, आजादी सैट टू, ईओएस जीरो सेवन और जेनस वन, ओके, जो यूएस बेस्ड कंपनी का है। ये तीन सैटेलाइट याद रखना आपको इस S S L V D two mission ले गया था अभी, ठीक है, जो सक्सेसफुल रहा। डी वन हमारा फेलियर था, तो ये याद रखना है कि हमारा डी टू सक्सेस था, तो ये न्यूज में अभी था, तो पूछा जा सकता है आपसे कौन से सैटेलाइट ये ले गया था। और अगर मैं बात करूं ये चेन्नई बेस्ड वाले का आज़ादी सैट टू के बारे में, तो बड़ा इंपॉर्टेंट था, न्यूज़ में भी बहुत ज़्यादा था, क्योंकि इसको बनाने वाली 750 गर्ल्स थी, याद रखिएगा स्कूल गर्ल्स थी जिन्होंने इसको बनाया था, इस आज़ादी सैट को जो मैंने अभी डिस्कस किया। तो ये भी आपको याद रखना है, थोड़ा बेसिक क्योंकि इंडिया पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो जाता है ये। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट न्यूज़ में आते हैं, और ये हैं हमारे यूनियन मिनिस्टर डॉक्टर जितेंद्र सिंह। ये क्या इनॉग्रेट कर रहे हैं? इन्होंने इनॉग्रेट किया है national genome editing and training centre, okay. तो इन्होंने इसको इनॉग्रेट किया। सीधा आएगा कि अभी रिसेंटली इनॉग्रेट किया गया है national genome editing and training centre, कहां इनॉग्रेट किया? आपको सीधा आंसर देना है। आंसर है मोहाली पंजाब में। तो याद रखना है at national agriculture food biotechnology institute Mohali Punjab में इन्होंने इसको इनॉग्रेट किया है। अब एक कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन बता दो मुझे, ये जितेंद्र सिंह जो है ऑफ कोर्स मिनिस्टर हैं, किस डिपार्टमेंट के मिनिस्टर हैं, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताइए, ठीक है। और ये अगर आएगा national genome editing and training centre कहाँ है, तो national agriculture food biotechnology institute में, जो कि मोहाली पंजाब में, वहां पर स्टैब्लिश किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट न्यूज में आते हैं। नासा ने एक इंडियन अमेरिकन, याद है जैसे अपॉइंटमेंट होती है, अभी हमने देखा अजय बांगा हमारे फोर्टीन्थ वर्ल्ड बैंक के चीफ बन गए, हेड बन गए हैं। वैसे ही नासा ने याद रखिएगा अपना चीफ टेक्नोलॉजिस्ट अपॉइंट किया है।
जिनका नाम है एसी चरानिया। याद रखिए एसी चरानिया जो है वो अपॉइंट हुए हैं और ये एक इंडियन अमेरिकन है, ठीक है, तो बड़ी इंपॉर्टेंट है, इंडियन अमेरिकन स्पेस एक्सपर्ट है, उनकी अपॉइंटमेंट हो रही है। तो डायरेक्ट अपॉइंटमेंट के क्वेश्चन आ सकते हैं, तो डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि अभी नासा ने किसको चीफ टेक्नोलॉजिस्ट जो है वो अपॉइंट किया है, तो आपको करेक्ट आंसर मार्क करना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट है एक स्टार्टअप फर्म है जिसका नाम है आईजी ड्रोन। ये जो स्टार्टअप फर्म है आईजी ड्रोन, इसकी मैं बात करता हूं। इसने डेवलप किया है इंडिया का फर्स्ट 5G enabled drone जिसका नाम रखा गया है स्काई हॉक। तो पूछा जा सकता है स्काई हॉक क्या है, तो याद रखना 5G enabled drone है, इंडिया का फर्स्ट 5G enabled drone है और इसके पास कैपेबिलिटी है कि वर्टिकली, याद रखिएगा, टेक ऑफ भी कर सकता है और वर्टिकली लैंड भी कर सकता है। Vertical take off plus vertical land दोनों ये कर सकता है और इसका नाम है स्काई हॉक। तो स्काई हॉक आपको याद रखना है, स्काई हॉक पूछा जा सकता है आपसे एग्जाम में। ओके, चलिए आगे साइंस एंड टेक में इंपॉर्टेंट न्यूज। इसरो ने शुक्रयान जो वन मिशन था हमारा, शुक्रयान वन मिशन जो कि हम प्लैनेट वीनस में जा रहे थे, वीनस पे हम ये मिशन को लॉन्च कर रहे थे, इसकी डेट एक्सटेंड कर दी गई है। अब ये शिफ्ट कर दिया गया 2031 में हम अपना शुक्रयान मिशन लॉन्च करेंगे, इसरो ने बोला है, ठीक है। तो अभी डेट शिफ्ट की गई इसलिए मैंने आपको बता दिया 2031 is a new date. Okay, next NASA का एक स्पेस टेलीस्कोप है जिसका नाम है जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप। इसने डिस्कवर किया अभी नया एक्सोप्लैनेट जिसका नाम है L H S 475b। अब सबसे पहले क्वेश्चन कैसे आएगा, क्वेश्चन ऐसा आएगा पहले L H S 475b ये है क्या, तो ये एक्सोप्लैनेट है। एक तो ये इजी क्वेश्चन हो गया। दूसरा पूछा जाता है एक्सोप्लैनेट होते क्या है। याद रखिएगा हमारे सोलर सिस्टम के बाहर जो स्टार्स हैं, ठीक है, तो याद रखना जो हमारे सोलर सिस्टम के बाहर जो स्टार्स हैं उनकी बात कर रहा हूं। क्या डेफिनेशन पढ़ते हैं, एक्सोप्लैनेट आर द प्लैनेट, ठीक है, वो ऐसे प्लैनेट है दैट ऑर्बिट अराउंड स्टार, जो स्टार्स के अराउंड ऑर्बिट कर रहे हैं और that are away from our solar system, but हमारे सोलर सिस्टम के अंदर वो काउंट नहीं होते हैं, ठीक है। तो ऐसे प्लैनेट जो स्टार के अराउंड रोटेट कर रहे हैं but they are doesn't come, they are they are away from our solar system, but ये सोलर सिस्टम से हमारे बाहर है, ऐसे को हम, ऐसे प्लैनेट्स को कहते हैं एक्सोप्लैनेट। तो अभी रिसेंटली एक वेब टेलीस्कोप, याद रखिए Webb space telescope, James Webb space telescope जो कि नासा का है, उसने अभी एक एक्सोप्लैनेट डिस्कवर किया है, तो न्यूज में आ गया इसलिए मैंने आपको बता दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट भार ओएस। ओएस क्या है? Operating system, B H A R that is Bharat, मतलब भारत आप कह सकते हैं, बिल्कुल। ये indigenously mobile operating system develop किया है इंडिया ने, और इसको डेवलप किसने किया है? आईआईटी मद्रास का ही इंक्यूबेटेड फर्म है जिसका नाम है J N K operation private limited. तो जस्ट रिमेंबर आईआईटी मद्रास बहुत न्यूज में इसी की वजह से कि आईआईटी मद्रास का इंक्यूबेटेड फर्म है जिसने भार ओएस जो है, जो एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, इंडिजीनियस ऑपरेटिंग सिस्टम इंडिया के लिए डेवलप किया। तो पूछा जाएगा भार ओएस है क्या, तो ऑपरेटिंग सिस्टम है, किससे डेवलप किया है, तो IIT Madras option, generally IIT Madras ही ऑप्शन वो देंगे, तो आपको करेक्ट आंसर लगाना है आईआईटी मद्रास। ओके, अभी एक वायरस बहुत न्यूज में है, नोरो वायरस। ये नोरो वायरस क्या है? केरल में डिटेक्ट भी हुए कुछ लोग नोरो वायरस से। मैं बता भी देता हूं होता क्या है नोरो वायरस। नोरो वायरस एक ग्रुप ऑफ वायरस है जो कि इफेक्ट करता है आपके गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल इलनेस पर। गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल मतलब आपके स्टमक और इंटेस्टाइन में इफेक्ट करता है ये, जिससे कि आपका पेट दर्द वगैरह, वॉमिटिंग, याद रखिए डायरिया, ये सब चीज़ें आपको होने लगती हैं, ठीक है। ये होता कैसे? याद रखिएगा अगर आप गंदा खाना है, ठीक, गंदा पानी है, साफ सफाई नहीं रख रहे हो, हाथ आप अच्छे से नहीं धो रहे हो, ठीक है, या तो कोई आपके घर में बाई भी आ रही है, वो भी ऐसा कर रही है और उसने आपको खाना दे दिया और आपने वो खा लिया, तो you will affect with this norovirus, remember. तो ये नोरो वायरस के सिम्टम्स हैं, मैंने आपको बताया, मतलब कैसे ट्रांसफर होता है वो मैंने बताया कि transfer from a infected to a healthy individual हो जाएगा थ्रू कॉन्टेमिनेटेड सरफेस और फूड। कोई गंदा खाना आपको बना के दे दिया और आपने खा लिया तो ये हो सकता है। और अभी रिसेंटली केरल में डिटेक्ट किया गया था, इसे नोरो वायरस अभी न्यूज में है। तो मैंने आपको बताया नोरो वायरस होता क्या है, बेसिक आपको पता होना चाहिए। ओके, चलिए आगे, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, आने के चांसेस सबसे ज्यादा है, स्टार लगाओ, दैट इज इनकोवैक। ये क्या है? इनकोवैक इंडिया की पहली इंट्रानेसल कोविड वैक्सीन है। कहेंगे इंट्रानेसल कोविड वैक्सीन, आप सबने कोविड वैक्सीन तो लगवाई होगी, नीडल बेस्ड, आप देखो नीडल बेस्ड आपको कोविड वैक्सीन लगी होगी, बट अब इंडिया की पहली इंटरनेशनल, याद रखिएगा, मतलब नाक में ड्रॉप डाल के वैक्सीन आ गई है, जो कि बहुत अच्छी बात है। अब ईजिली होगा, उससे लोग डरते थे, इससे नहीं डरोगे आप। इसको बनाया किसने है? इंटरनेशनल, मतलब आप नीडल फ्री हो रहे हो एक तरीके से, नीडल लगाने की जरूरत नहीं है। ओके, ये भारत बायोटेक ने इस वैक्सीन को बनाया है, ठीक है, इसको अप्रूवल भी बन गया है, दैट इज इनकोवैक को। तो याद रखना, इसका नाम भी पूछा सकता है, किसने क्रिएट किया वो भी याद रखना, भारत बायोटेक ने। ओके, चलिए नेक्स्ट आते हैं यूरोपियन स्पेस मिशन, जिसका नाम है जूस। फुल फॉर्म मैं बता देता हूं जूस का, जुपिटर आईसी मून एक्सप्लोरर। तो नाम से पता चला है जुपिटर का मिशन होगा, जूस जुपिटर का मिशन है, और अभी अप्रैल 2023 में लॉन्च किया गया है। तो पहले पूछा जाएगा ये जूसी मिशन किस प्लेनेट के लिए, तो आंसर होगा जुपिटर। किस स्पेस एजेंसी ने लॉन्च किया है, तो आंसर होगा European space agency. ISRO NASA ने नहीं किया है, कंफ्यूज नहीं होना है। ओके, या फुल फॉर्म भी पूछ सकते हैं आपसे। ओके, नेक्स्ट आते हैं इंडिया का first, this is very important, आगे चल के मेंस में हर जगह एग्जाम में क्वेश्चन छा जाएगा। इंडिया का पहला first mission to study the sun, जिसका नाम है आदित्य एल वन, और इसको लॉन्च किया जाएगा अगस्त सितंबर 2023 में। तो यार this is going to be very great mission, news में बहुत होगा अगस्त सितंबर में, ठीक है, क्योंकि हमारा आदित्य एल वन लॉन्च होने वाला है। तो आप देख रहे हैं सितंबर में बहुत कुछ लॉन्च हो रहा है, तो इसीलिए इस बार स्पेस और साइंस और बहुत न्यूज में रहने वाला है और क्वेश्चंस बहुत आएंगे, ठीक है। तो आदित्य एल वन आपको याद रखना है। नेक्स्ट, गूगल ने इंट्रोड्यूस किया है एआई चैटबॉक्स, चैटबॉट, इसका नाम है बार्ड। तो पूछा गया बार्ड जो एआई चैटबॉट है ये किसने इंट्रोड्यूस किया है, तो इसका आंसर है गूगल ने इंट्रोड्यूस किया है, ठीक है। और क्यों इंट्रोड्यूस किया है? क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट का चैट जीपीटी बहुत न्यूज में है, चैट जीपीटी आप लोग सुन रहे होंगे, माइक्रोसॉफ्ट ने चैट जीपीटी लॉन्च किया है, ठीक है, और वो बहुत ज्यादा न्यूज में है, तो उसी को काउंटर करने के लिए याद रखिएगा गूगल ने भी अपना एआई चैटबॉट लॉन्च किया, इसका नाम है बार्ड, ठीक है।
अब चैट जीपीटी, जिसमें बहुत न्यूज में आप लोग सुन रहे हो, चैट जीपीटी की मैं फुल फॉर्म अगर बताऊं तो chat generative pre trained transformer. तो पहली बात इसका फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, chat generative pre trained transformer. तो पहला तो आप इसका क्या याद करें, दैट इज फुल फॉर्म याद करें। दूसरा, ये किसने बनाया हुआ है, तो ऑफकोर्स माइक्रोसॉफ्ट ही सपोर्ट कर रही है। माइक्रोसॉफ्ट बैक्ड फर्म है जिसका नाम है ओपन एआई, जिसने इसको बनाया है चैट जीपीटी को, ठीक है। तो यार कि माइक्रोसॉफ्ट ही आंसर लिखेंगे, अगर माइक्रोसॉफ्ट ऑप्शन नहीं होता तो ओपन एआई ऑप्शन होगा, ठीक है। इसने चैट जीपीटी बनाया है, तो ये आपको याद रखना है। गूगल ने भी अपना चैट जीपीटी एक तरीके से एआई चैटबॉट रिलीज किया, इसका नाम है बार्ड। तो पूछा जाता है बार्ड क्या है, है ना। एक और न्यूज में नोट करके मैंने लिख दिया, इसको भी नोट कर लो। लेक्सी इंडिया का first AI assistant powered by chat GPT, remember. तो ये पूछा जाता है इंडिया का first AI assistant powered by chat GPT का नाम क्या है, तो आंसर है लेक्सी। तो ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है लेक्सी के बारे में, ठीक है। तो लेक्सी पूछा जा सकता है, बार्ड पूछा जा सकता है, चैट जीपीटी का फुल फॉर्म पूछा जा सकता है, चैट जीपीटी कौन स्पॉन्सर करता है, तो माइक्रोसॉफ्ट करता है, याद रखना आपको, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट न्यूज में, दैट इज गगनयान मिशन। ये तो हर बार से मैं बता रहा हूं, गगनयान इंपॉर्टेंट है। कब लॉन्च होगा, अब आप लोग सोचोगे सर इतने टाइम से आप बता रहे हैं, 2023 के एंड में या 2024 की स्टार्टिंग में इस मिशन को लॉन्च किया जाएगा। ये है क्या, ह्यूमन स्पेस फ्लाइट मिशन, ठीक है। इंडिया का पहला, इसरो का पहला फर्स्ट स्पेस फ्लाइट मिशन है, जहां पर हम लोगों को ले जाएंगे स्पेस पर और फिर वापस भी लेके आएंगे, याद रखिएगा। तो ऐसा इंडिया ने आज तक नहीं किया है, बिल्कुल नहीं किया है, इंडिया ने नहीं किया, बट अदर कंट्रीज कर चुकी हैं, वो भी मैं आपको बताता हूं। यहां पर हम क्या करने वाले, तीन मेंबर्स को ले जाएंगे, है ना, 400 kilometre to an orbit of 400 kilometre for a 3 day mission, और उनको वापस हम बैक सेफली अर्थ में लाएंगे, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और ऐसा नहीं इंडिया से पहले तीन कंट्रीज और कर चुकी हैं ये, दैट इज यूएस, रशिया और चाइना। अगर हम ये चीज सक्सेसफुल होते हैं तो we are going to be the fourth country in the world, okay. तो ये ह्यूमन स्पेस फ्लाइट मिशन अभी तक तीन कंट्रीज ऑलरेडी कर चुकी हैं और सक्सेस भी रह चुकी हैं, ओके। और इसको लॉन्च करेंगे हम गगनयान को through ISRO geosynchronous satellite launch vehicle, that is GSLV mark 3 के थ्रू इसको हम लॉन्च करेंगे, तो ये भी आपको याद रखना है, ओके। और एक खास बात है कि इस गगनयान मिशन में एक रोबोट को भी भेजा जा रहा है, लेडी रोबोट, जिसका नाम है व्योम मित्र। तो ये पूछा जाता है Vyom Mitra is a lady robot for which mission, that is Gaganyaan mission. तो ये भी आपको याद रखना है। तो I hope you will remember Gaganyaan mission, this is very important, okay. अब गगनयान का नाम लिया तो चंद्रयान 3 जो अभी ट्वेल्थ जुलाई 2023 में न्यूज में आने वाला है। गगन चंद्रयान 2 मिशन आपको पता होगा फेल हो गया था हमारा, बट चंद्रयान 3 की डेट आ गई है, दैट इज ट्वेल्थ जुलाई 2023। देखते हैं ये उस टाइम पे लॉन्च होता है, क्या इसका रिस्पॉन्स होता है। बट चंद्रयान 3 के बारे में थोड़ा बेसिक मैं बता देता हूँ। इसको लॉन्च किससे किया जा रहा है, ऑफकोर्स मून पर लॉन्च कर रही है, इसरो लॉन्च कर रही है, इसको लॉन्च किया जा रहा है लॉन्च व्हीकल मार्क 3 LVM3 के थ्रू इसको लॉन्च किया जा रहा है। और एक बेसिक चीज मैं आपको बता रहा हूं, मिशन में तीन मेजर मॉड्यूल होने वाले हैं इस बार, दैट इज चंद्रयान 3 में।
एक होगा द प्रपल्शन मॉड्यूल, एक होगा लैंडर मॉड्यूल और एक होगा रोवर। बताया था होता क्या है। प्रपल्शन मॉड्यूल क्या करेगा, इस लैंडर और रोवर को मून के पास ले जाएगा उसके ऑर्बिट में करीबन 100 किलोमीटर पर, वहां तक प्रपल्शन मॉड्यूल ले जाएगा। फिर प्रपल्शन मॉड्यूल से जो लैंडर रहेगा वो रोवर को ले जाएगा, याद रखिए मून पे ले जाएगा, ठीक है। और फिर वहां से रोवर जो रहेगा वो बाहर निकलेगा और वो बाकी एक्टिविटीज करेगा। तो तीन, याद है, तीन मेजर मॉड्यूल्स हैं, वो आपको याद रखना है। डायग्राम यहाँ पर बना हुआ है, तो जस्ट रिमेंबर द चंद्रयान 3 जो अभी न्यूज में आने वाला है वापस से, ओके। और एग्जाम में देख लो क्यों स्पेस इस बार न्यूज में रहने वाला है, मैंने पहले से बता दिया है, बहुत सी चीज होने वाली है इस बार जुलाई से लेकर दिसंबर के बीच में, ओके। नेक्स्ट है दिस ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये आपको मतलब अच्छा भी फील कराएगा, इंडिया एक ग्रेट कंट्री है, सब समझ में भी आएगा आपको कैसे, क्योंकि इंडिया का रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल अभी सेकेंड अप्रैल 2023 को इंडिया ने इसका सेकेंड एक्सपेरिमेंट किया है, याद रखिएगा। फर्स्ट एक्सपेरिमेंट 2016 में किया था, that is a reusable launch vehicle का। अब याद रखिएगा आरएलवी की मैं बात कर रहा हूं और इसका सेकेंड एक्सपेरिमेंट हो गया है और सक्सेसफुल भी रहा है। ये कहां से किया गया है तो याद रखिएगा चित्रदुर्गा कर्नाटका जगह है, वहां से किया गया है। और इसमें क्या है, इससे बहुत बड़ी अच्छी चीज़ ये है, जैसे हम लोग कोई भी स्पेस मिशंस करते हैं उसमें हमारे जो लॉन्चिंग व्हीकल वगैरह हम बनाते हैं स्पेस मिशन में बहुत पैसा लगता है, है ना। अब इसमें क्या किया जा रहा है, रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल्स बनाए जा रहे हैं, जिससे कि क्या होगा कि ये जब स्पेस पर लॉन्च व्हीकल जो रहेंगे जब स्पेस पर जाकर वापस आ जाएंगे, ठीक है, और वो आप उसको वापस यूज कर सकते हो। याद रखिए उसके पार्ट्स को वापस यूज किया जा सकता है। तो कितनी अच्छी बात है, अगर आप मान लो एक बार आपने एक स्पेस मिशन लॉन्च किया, ठीक है, और उसके बाद आप वापस लॉन्च करना चाहते हो तो जो लॉन्चिंग व्हीकल यूज किया होगा उसको आप वापस यूज कर सकते हो, ठीक है, अगर पूरा नहीं तो कुछ पार्ट्स यूज कर सकते हो। तो ये अब रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल्स बनाए जा रहे हैं और इससे क्या होगा, हमारा जो स्पेस में जाने का कॉस्ट कम हो जाएगा। इसरो अगर इस पे अचीव हो जाता है तो आप सोचिए कि हम जो स्पेस में मिशंस भेजेंगे कितना कम कॉस्टिंग का होगा, क्योंकि हम एक बार भेज देंगे फिर उसके वापस लॉन्च व्हीकल को यूज करके हम और स्पेस मिशंस भेज सकते हैं। तो this is going to be a great achievement for India. Second experiment था ये, अभी फर्स्ट एक्सपेरिमेंट 2016 में हुआ, सेकंड अभी रिसेंटली ये एक्सपेरिमेंट कंडक्ट हुआ है, ठीक है। चलिए आगे, और ये ज़्यादा एक्यूरेट था फर्स्ट एक्सपेरिमेंट में तो हमको ये नहीं पता था कि हमारा जो लॉन्चिंग व्हीकल है वो कहाँ पर आकर गिर रहा है, बट इस बार हमने एक लोकेशन बनाई थी और वहीं पर आकर वो गिरा भी है। तो this is a great thing. Okay, next, this also very important, that is what, that is XPoSat. अब कहेंगे सर ये एक्सपोसैट क्या है, बहुत सिंपल लैंग्वेज में पढ़ाता हूं मैं, याद रखिएगा एकदम कॉमन लैंग्वेज में। एक्सपोसैट है क्या, फुल फॉर्म देख लेते हैं, एक्सरे पोलर मीटर सैटेलाइट, याद रखिए polari, that is polarimeter satellite, ठीक है, एक्सरे पोलरीमीटर सैटेलाइट। अब ये है क्या, फुल फॉर्म तो मैंने बता दिया। पहली बात तो मैं बता दूं, अगर इंडिया इसको अभी लॉन्च करेगा आगे चल के, मतलब इस साल के 2023 के एंड में लॉन्च करने वाला है, और ये अगर लॉन्च हो गया तो हम वर्ल्ड के सेकेंड, आफ्टर नासा वर्ल्ड के सेकेंड हम हो जाएंगे। इंडिया का तो फर्स्ट होगा ही, वर्ल्ड का सेकेंड हो जाएगा जो इस पोलर मीटर सैटेलाइट लॉन्च करने वाला है। अब ये है क्या वो मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले इसरो ने कोलैबोरेट किया है रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट जो कि बैंगलोर में है, उसके साथ कोलैबोरेट किया है, है ना। और रमन रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट एक ऑटोनॉमस रिसर्च इंस्टीट्यूट है जो बिल्डअप कर रहा है इसरो के साथ क्या, एक्सरे पोलरीमीटर सैटेलाइट, ओके, जिसको मैंने बताया आपको end of the year launch किया जाएगा। ये है क्या, देखिए अगर आप स्पेस में जाएंगे तो आप देखेंगे बहुत सारी लाइट्स आपको इस तरह दिखती हैं, ओके। अब इसमें से जो एक्सरे लाइट्स हैं, ठीक है, उसकी स्टडी की जाएगी। मतलब ये जो सैटेलाइट है, ये जो स्पेस में एक्सरे लाइट्स हैं, एक्सरेज हैं, उनकी स्टडी करेगा, ये कहाँ से ओरिजिनेट हो रही हैं। इससे हम स्पेस के बारे में और बहुत कुछ जान पाएंगे। रिमेंबर, तो कहने का मतलब it will study the various dynamics of bright astronomical X-rays. आप स्पेस में जाएंगे बहुत सारे आपको लाइट्स दिखेंगे, उनमें जो एक्सरे हैं उसकी स्टडी की जाएगी ऑफकोर्स, जिससे आपको उसके सोर्सेस पता चलेंगे, स्पेस के बारे में आपको और इन्फॉर्मेशन मिलेगी। और इंडिया ये एंड ऑफ द ईयर करेगा और इंडिया सेकेंड वर्ल्ड की कंट्री बन जाएगा to launch the polar meter satellite. Okay, तो ये एक्सपोसैट आपको याद रखना है, ये एग्जाम में आ सकता है। ओके, चलिए नेक्स्ट, एक एआई सुपर कंप्यूटर है, इसका नाम है दैट इज एरावॉट। याद रखिएगा, एरावॉट की अगर बात करें तो पूछा सकता है ये एरावॉट है क्या, तो सीधा क्वेश्चन आएगा, आपको आंसर लगा देना सुपर कंप्यूटर, ठीक है, एआई सुपर कंप्यूटर है। और इसको सिचुएट कहां पर है, ये सीडैक पुणे में सिचुएटेड है, याद रखिएगा, it is situated where, that is CDAC Pune. Okay, next आपको जल्दी देख लेते हैं, माइक्रोसॉफ्ट ने लॉन्च किया है Jugalbandi. What is this Jugalbandi? It's a multilingual AI chatbot for rural India. याद रखिएगा, रूरल इंडिया के लिए याद रखिए जुगलबंदी माइक्रोसॉफ्ट ने लॉन्च किया। It is a AI chatbot, AI मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। कमेंट बॉक्स में मुझे AI who is the father of artificial intelligence, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताएंगे। ओके, आगे बढ़ते हैं। एप्पल ने पहला स्टोर ओपन किया अपना इंडिया में, जो उन्होंने फर्स्ट स्टोर ओपन किया, और कहां ओपन किया है, मुंबई में। सीधा आ सकता है अभी रिसेंटली अपना पहला एप्पल ने स्टोर ओपन किया, कहां ओपन किया, answer would be Mumbai. Delhi option होगा, बैंगलोर ऑप्शन होगा, याद रखिएगा। IIT Indore, this is also very important, उसने कोलैबोरेट किया है नासा के साथ to develop low cost camera Setu, याद रखिएगा। तो पूछा जाता है किस आईआईटी ने लो कॉस्ट कैमरा सेतु नासा के साथ कोलैबोरेट करके बनाया, तो आंसर है आईआईटी इंदौर ने किया है। ओके, नेक्स्ट, डीआरडीओ की industry academia centre for excellence inaugurate किया गया है कहां पर, दैट इज आईआईटी हैदराबाद में। सीधा क्वेश्चन आएगा कि डीआरडीओ का industry academic centre for excellence कहां इनॉग्रेट किया गया, आपको आंसर लगाना है that is IIT Hyderabad. Okay, next अगर बात करता हूं, सीरम इंस्टीट्यूट टू एस्टैब्लिश, उसने एस्टैब्लिश किया है centre of excellence for infectious disease and pandemic preparedness, कहां पर, दैट इज एट हैदराबाद। तो ये सीधा डायरेक्ट क्वेश्चंस होंगे, इसमें ज्यादा डिटेल्स नहीं पूछी जाएंगी साइंस एंड टेक में, सीधा डायरेक्ट क्वेश्चन आपको करेक्ट आंसर मार्क करना होगा, ठीक है। नेक्स्ट ये पूछा है कि स्टे सेफ एक ऑनलाइन कैंपेन लॉन्च किया गया है ऑनलाइन सेफ्टी के लिए, किसने लॉन्च किया, आपको दे देंगे इंस्टाग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप, इसका करेक्ट आंसर होगा व्हाट्सएप। व्हाट्सएप ने लॉन्च किया है stay safe campaign to educate people of online safety, याद रखिएगा। सो इट्स अ इनिशिएटिव, या ऐसे क्वेश्चन बहुत एग्जाम में पूछे जाते हैं। ओके, नेक्स्ट, अभी recently Indian space policy launch हुई है, पूछा सकता है इंडियन स्पेस पॉलिसी किस ईयर में लॉन्च हुई है, तो आंसर याद रखना 2023। डिटेल में आप पढ़ सकते हो, अगर आपको डिटेल में जानना हो तो आप इस पॉलिसी को पढ़ भी सकते हो, बट 2023 में अभी हमने लॉन्च की है। ओके, नेक्स्ट, स्काई रूट एरोस्पेस है जो कि ऑफकोर्स एक प्राइवेट फर्म है, उसने टेस्ट किया है fully advance fully three D printed cryogenic engine. याद रखिएगा, तो पूछा जाता है ये three D printed cryogenic engine किसने रिसेंटली टेस्ट किया है, तो आंसर है स्काई रूट एरोस्पेस ने। ठीक है, लिखा भी देख सकते हैं, Skyroot Aerospace test fired three D printed cryogenic engine successfully. Okay, cryogenic engine वगैरह के बारे में आप चाहें तो मेरे स्पेस साइंस एंड टेक के लेक्चर्स देख सकते हो, वहाँ डिटेल्स मैंने बताई हुई है, बट करंट में ये याद रखना है। ओके, आर्टेमिस सेकेंड मिशन, ये मिशन कहाँ के लिए है, सीधा पूछा जाएगा आपसे। ये मिशन है मून के लिए, और ये किसका मिशन है, इसरो का नहीं, ये मिशन है नासा का। तो ये एग्जाम पूछते हैं ना ये मिशन किस कंट्री का, मैच द फॉलोइंग वगैरह में, तो वहां आ सकता है क्योंकि ये न्यूज में है। ओके, नेक्स्ट, इंडिया का first solar power tourist boat जिसका नाम है सूर्यांशु, रिमेंबर, इसको लॉन्च किया गया कहां पर, केरल में। और केरल में किसने लॉन्च किया है, Kerala state inland navigation corporation है, उसने लॉन्च किया है सोलर पावर टूरिस्ट बोट, जिसका नाम मैंने अभी आपको बताया। It can generate produce 27 kilowatt of energy also, याद है 27 किलोवाट ऑफ एनर्जी ये जनरेट कर सकता है। तो सीधा नाम आएगा आपको और आपको पहचानना होगा कहां से लॉन्च किया, that is at Kerala. Okay, SpaceX की बात करता हूं, स्पेसएक्स आपने सुना होगा। ओके, ये फर्स्ट सऊदी अरेबियन एस्ट्रोनॉट जो है वुमेन, ठीक है, उसको इसने इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में भेजा। ओके, तो जेंडर इक्वालिटी को देखते हुए सऊदी अरेबिया ने अपनी पहली वुमेन जो है उसको भेजा है कहाँ, स्पेस में। तो फर्स्ट सऊदी अरेबियन एस्ट्रोनॉट जिसको भेजा गया है स्पेसएक्स ने, ठीक है, यूएसए की फर्म है ये, प्राइवेट लिमिटेड फर्म है, जिसने भेजा है कि ऑफकोर्स पैसे लिए हैं, स्पॉन्सर किया है सऊदी अरेबियन की गवर्नमेंट ने जेंडर इक्वालिटी को दिखाते हुए पहली वुमेन एस्ट्रोनॉट सेंड किया, जिसका नाम याद रखिएगा रायना बरनावी है, जो कि पहली सऊदी फीमेल एस्ट्रोनॉट है। ठीक है, तो क्वेश्चन आ सकता है सऊदी अरेबिया की पहली फीमेल एस्ट्रोनॉट कौन है, क्योंकि न्यूज़ में बहुत चल रही है। ओके, मिशन लूसी सीधा पूछा जाएगा, ये मिशन लूसी किसका मिशन है, किस स्पेस मिशन है, तो यार ये है नासा का। और ये है क्या, it's a first mission to explore Jupiter Trojan asteroid. तो जुपिटर का जो एस्ट्रॉइड है इसका नाम है ट्रोजन, उसकी स्टडी करने के लिए, जुपिटर के एस्ट्रॉइड का नाम जिसका नाम ट्रोजन है, उसकी स्टडी करने के लिए मिशन लूसी जो है वो नासा ने लॉन्च किया हुआ है। तो ये अभी लॉन्च तो बहुत पहले किया हुआ था, बट अभी उसकी कुछ इमेजेस वगैरह उन्होंने भेजी है, इसलिए ये न्यूज में आ गया टॉपिक वापस से। ओके, नेक्स्ट, अमित क्षत्रिया, ये क्यों है, ये इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि ये इंडियन अमेरिकन है और इनको भी रिसेंटली याद रखिएगा अपॉइंट किया गया है। क्या नासा ने अपॉइंट किया है, क्या, that is moon to Mars programme का हेड अपॉइंट किया है। तो मून टू मार्स का जो उनका मिशन है उसमें इंडियन ओरिजिन पर्सन अपॉइंट हुआ है, इसलिए मैंने आपको नाम बता दिया। हो सकता है पूछ लें आपसे कि मून टू मार्स प्रोग्राम जो नासा ने लॉन्च किया हुआ है, ठीक है, उस मिशन में उन्होंने हेड अपॉइंट किया, उसका नाम क्या है, तो आप सोचिए कोई फॉरनर होगा, नहीं, इंडियन ओरिजिन। आजकल इंडियन ओरिजिन हर जगह अपॉइंट हो भी रहे हैं। Okay, next, space system design lab, ये क्या है? या let us suppose आपको स्पेस पे कुछ वर्क करना है, स्पेस स्टार्टअप बना रहे हो आप, आप कहोगे रिसोर्सेज नहीं है, मेरे को जल्दी बनाना है, कैसे बनाऊं, तो उसी को देखते हुए स्पेस सिस्टम डिजाइन लैब बनाया गया है। ये लैब कहां बनाई गई है मैं बता दूं, अहमदाबाद में बनाई गई है। ओके, और याद रखिएगा इंडियन National Space Promotion and Authorisation Centre, in space जिसे कहते हैं। मैं रिपीट करता हूं, the space system design lab was inaugurated recently in Ahmedabad by Indian National Space Promotion Authorisation Centre. In space ने इनॉग्रेट किया। और इन स्पेस की अगर बात करूं तो ये क्या है, ये एक इंडिपेंडेंट नोडल एजेंसी है under department of science. Okay, तो ये जो स्पेस सिस्टम डिजाइन उन्होंने इनॉग्रेट किया है, यहां पर होगा क्या? यहां पर ऐसा होगा जो स्पेस स्टार्टअप बनाना चाहते हैं, जो स्पेस पर वर्क करना चाहते हैं कंपनीज, ओके, वो यहाँ पर अपने आइडियाज लेके आ सकती हैं, उसको कैसे इंप्लीमेंट करना है, जल्दी क्विकली रिसर्च कर सकते हैं, डेवलपमेंट कॉस्ट कम लगे उनका, रिसर्च ज़्यादा हो सके, उसके लिए ये डिज़ाइन लैब जो है वो डेवलप की गई है। ओके, तो सीधा पूछा जाता है कहाँ डेवलप की गई है, answer would be Gujarat, that is Ahmedabad. Okay, next IIT Madras ने क्या बनाया? देखिए आईआईटी मद्रास ने डेवलप किया है पॉकेट फ्रेंडली डिवाइस, जिससे आप डिडक्ट कर सकते हैं मिल्क एडल्ट्रेशन, जो मिल्क में मिलावट होती है उसको चेक कर सकते हैं। और याद रखिए ये एक three D paper based portable device है जो कि आईआईटी मद्रास ने डेवलप किया है। तो सीधा पूछा जाएगा ये मिल्क एडल्ट्रेशन के लिए किस आईआईटी ने डेवलप किया है, तो चेक करने के लिए तो याद रखिए आंसर आईआईटी मद्रास ने। ओके, थोड़ा सा ये हो गया, लेट्स मैं आगे अभी कंटिन्यू करूंगा, ठीक है। तो याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट है। देखिए आईआईटीज के भी आप लोग पूछ रहे थे कि आ, सर आईआईटी के भी वीडियोस आप बना दो कि आईआईटी में क्या क्या चीज़ें आईआईटी ने अपॉइंट की है, तो मतलब आईआईटी ने पिछले चार पाँच महीनों में बहुत कुछ डिस्कवरी की है, उस पर भी मैं डिस्कस कर दूं तो मैं उस पर भी डिस्कस करूंगा, आईआईटी का स्पेशल बनाऊंगा, ठीक है। अभी लेक्चर कंप्लीट नहीं हुआ है, मेरा स्मार्ट बोर्ड स्विच ऑफ हो गया है, बट अभी मैं आगे कंटिन्यू करूंगा, ठीक है। तब तक मैं आपको बता देता हूं मेरे जो नोट्स हैं उसको ज़रूर फॉलो कर लेना। मैंने एप्लीकेशन में एप्लीकेशन का लिंक दिया हुआ है, मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, तो आप जाकर एक बार क्या करना है आपको मेरे व्हाट्सएप पे मैसेज करना अगर आप मेरे नोट्स का सैंपल देखना चाहते हो तो, ठीक है। तो अभी तो हम चलिए उसी स्लाइड में वापस आते हैं। देखो दो तीन स्लाइड्स और बची हुई हैं, उसको कंप्लीट कर लो, उसके बाद आपका पूरा जो स्पेस का टॉपिक है ना वो कंप्लीट हो जाएगा। ओके, तो लेट्स गो टू वापस again that is science and tech जो हम कर रहे थे, और अभी मैं आपको क्या बता रहा था वो आपको याद रखना है क्योंकि हम उसी के आगे जो है वो कंटिन्यू करेंगे। Okay, so let's start. First of all slide को प्ले करना पड़ेगा, ठीक है, तो प्ले कर देते हैं अपन। ओके, तो uh, अभी आपको पता होगा we are dealing with that is science and tech, Jan से हम पूरा देख रहे थे। ओके, सो ये एक बार रिवीजन जरूर कर लीजिएगा। इसका PDF जो है ना वो मेरे टेलीग्राम के ग्रुप पे मैं प्रोवाइड कर दूंगा, वहां जाकर आप ये PDF ले सकते हैं, ठीक है। तो अभी हम स्पेस सिस्टम पे हम डिस्कस कर रहे थे, that is space system design lab जो मैंने बताया आपको गांधीनगर में स्टैब्लिश की गई है, उस पर डिस्कस कर रहे थे। ओके, अब उसके आगे मैं देख लेता हूँ, एक मिनट आप रुकना, ठीक है। uh, तो ये अपना था दैट इज वन वेब, हाँ ये दैट इज इंपॉर्टेंट. ओके, ये स्पेस सिस्टम डिजाइन लैब, ठीक है, ये तो डिस्कस कर दिया था मैंने, ठीक है। आईआईटी मद्रास के बारे में मैंने आपको बता दिया था। ओके, आगे बढ़ते हैं, that is one web India two mission, this is also very important. What is one web India two mission, ये बता दूं। देखो ये इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं बता रहा हूँ। टू है मतलब ये सेकंड मिशन था, ठीक है। अब मैं बता दूं वन वेब है क्या। वन वेब एक प्राइवेट फर्म है यूके की, ठीक है। उसको अपने सैटेलाइट्स भेजने थे तो उसने किसका इस्तेमाल किया, इसरो का इस्तेमाल किया। बोला यार मेरे कुछ कमर्शियल हैं, मेरे को 72 सैटेलाइट्स भेजने हैं। तो इसरो का एक प्राइवेट आर्म है जिसका नाम है एनएसआईएल, बता दो full form, new space India limited. इसने कॉन्ट्रैक्ट किया वन वेब के साथ। वन वेब ने बोला मैं आपको पैसा दूंगा, आप तो मेरे 72, 76 नहीं 72 सैटेलाइट्स जो हैं वो स्पेस पे पहुंचा दीजिए दो फेज में, मतलब 36 एक टाइम पे, फिर 36 एक टाइम पे, ठीक है। वो अपना डेवलप कर रहा है, ठीक है, कनेक्टिविटी वगैरह बेटर करने के लिए, इंटरनेट कनेक्टिविटी बेटर करने के लिए वो डेवलप कर रहा है, ठीक है। ये कंपनी यूके बेस्ड कंपनी जो है, ठीक है। और इसके लिए याद रखिएगा इसरो ने थर्टी जो 72 है तो 36 सैटेलाइट ऑलरेडी इसरो भेज चुका था, बट अभी इस सिक्स मंथ में अगेन इसरो ने क्या किया है, जो इसका थर्टी सिक्स बचे हुए थे याद रखिएगा वो अगेन इसरो ने सेंड किए, ओके, तो पूरा कंप्लीट कर दिया है। तो सेकंड कमर्शियल लॉन्च हुआ है, इसके बदले में पैसे भी लिए। याद रखिए इसरो का जो कमर्शियल आर्म है एनएसआईएल, उसने पैसे भी लिए वन वेब इंडिया से और उनका उनके जो 36 सैटेलाइट थे वो स्पेस पे पहुंचा दिए हैं, ओके। बट खास बात ये थी कि इस बार जो पेलोड कैपेसिटी थी ना अराउंड सिक्स टन, याद रखिएगा, मतलब सैटेलाइट का वेट जो था वो सिक्स टन था। यहां पर हमने अपना लॉन्चिंग व्हीकल मार्क थ्री को यूज किया और पहुंचा दिया। तो इट्स अ ग्रेट अचीवमेंट कि आप देखिए इतना हैवी पेलोड के भी सैटेलाइट्स को आप इजीली पहुंचा रहे हो। और मैं आपको भी बता दूं ये पहुंचाया कहां गया है, लोअर अर्थ ऑर्बिट में। लोअर अर्थ ऑर्बिट वो होती है जिसकी एल्टीट्यूड जो हाइट रहती है वो 2000 किलोमीटर से कम होती है, ठीक है। वहां पर हमने याद रखिएगा इस दैट इज थर्टी सिक्स सैटेलाइट्स जो थे वन वेब इंडिया के, ठीक है, सॉरी वन वेब इंडिया के जो एक यूके बेस्ड फर्म है उसके हमने सैटेलाइट्स को पहुंचा दिया है। तो ये आपको याद रखना, वन वेब, वन वेब कंपनी का नाम है जो कि यूएस बेस्ड कंपनी है, ओके। तो ये अभी न्यूज में था one web India two mission two, क्योंकि सेकंड था, थर्टी सिक्स ऑलरेडी कर चुके हैं, थर्टी सिक्स हमने स्कोर पहुंचा दिए, कंप्लीट कर दिए इसके हमने, ठीक है। इससे हमको पैसे मिलते हैं ऑफकोर्स। इंडिया का स्पेस प्राइवेटाइजेशन में अगर बात करें हम तो कमर्शियलाइजेशन बढ़ रहा है, हमसे लोग और सैटेलाइट्स अपने स्पेस में पहुंचवाएंगे जिससे हमको और फंड्स मिलेंगे, ओके। नेक्स्ट, हैदराबाद बेस्ड है, कंपनी का नाम है साव्या रोबोटिक्स। उसने डेवलप किया है इंडिया का पहला होम ग्रोन क्वाड्रप्ड रोबोट और एक्सको एक्सोस्केलेटन। ये दोनों है क्या, मैं दोनों बताता हूं। पहला है दैट इज क्वाड्रप्ड रोबोट, ठीक है। क्वाड्रप्ड रोबोट आप यहां पर देखिए, चार पैर इसके दिख रहे होंगे, बिल्कुल ये वर्क करेगा, जो डिफरेंट टेरेन होते हैं, डिफेंस सेक्टर में बहुत इंपॉर्टेंट वर्क करेगा। याद देखिए ये कैन वॉक कर सकता है, रन कर सकता है, है ना। अनइवन जो रफ टेरेन होते हैं, ठीक है, जैसे अभी आपने देखा गलवान वैली वगैरह में हमारे कितने सैनिक का लॉस हुआ, वहां पर हम इन रोबोट्स का यूज कर सकते हैं, इंस्टेड ऑफ ह्यूमन बीइंग हम इन रोबोट्स का यूज कर सकते हैं। तो ये अभी डेवलप किया गया है। प्लस एक्सोस्केलेटन भी डेवलप किया इसी हैदराबाद बेस्ड साव्या रोबोटिक्स ने। इससे क्या होगा, ये ये स्केलेटन लगा पहनने के बाद, सूट पहनने के बाद जो हमारे इंडियन सोल्जर्स हैं, याद रखिएगा, उनको अच्छा खासा पावर मिल जाएगा, उनको पावर उनका बढ़ जाएगा, वो ज़्यादा देर तक ज़्यादा लोड कैरी कर सकते हैं। So this a great thing कि इंडियन सोल्जर्स जो हैं ऑगमेंट हो जाएगी उनकी स्ट्रेंथ और वो लॉन्गर डिस्टेंस तक ज़्यादा लोड कैरी कर सकते हैं। मतलब एक तरीके से आप कह रहे हैं इंडियन सोल्जर्स डिफेंस सेक्टर में ये दोनों बड़ा इंपॉर्टेंट अभी रिसेंटली इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करने की बात की गई है। तो ऑफकोर्स ये भी सक्सेसफुल रहा है, तो I hope इस तरह डिफेंस सेक्टर हमारा और मजबूत होगा। ओके, तो दोनों डिफेंस सेक्टर में लॉन्च किया है। ओके, और लास्ट न्यूज़ है, यहाँ तक आप आ गए हो तो बहुत अच्छी बात है। देखो क्योंकि स्पेस एंड टेक्नोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट है और साइंस भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो W H O World Health Organization setup कर रहा है M R N A vaccine hub, और ये कहाँ सेटअप कर रहा है? हैदराबाद में। तो पूछा है आपसे W H F, W H O setup कर रहा है M R N A vaccine hub, और ये कहाँ सेटअप कर रहा है? Answer would be Hyderabad. Okay, अब आपको याद रखना सबसे पहले वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, ये बताना इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करोगे। ओके, तो यहाँ पर हमारा जो Lecture था स्पेस एंड टेक्नोलॉजी, जो कि एक बड़ा डिफिकल्ट टॉपिक है, जहाँ चंद्रयान डिस्कस किया मैंने, गगनयान डिस्कस किया, आप देखें रीयूजेबल लॉन्चिंग व्हीकल डिस्कस की, बहुत कुछ चीज़ें डिस्कस की है ना, वन वेब मिशन टू, ये सब समझ में नहीं आते, बहुत सिंपल वर्ड्स में I hope मैंने आपको समझाया होगा, टाइम वेस्ट भी नहीं हुआ है आपका, ठीक है। और अगर आपको ये इनिशिएटिव पसंद आ रहे हैं, आपका कुछ हेल्प हो गई है, शायद आप साइंस एंड टेक नहीं पढ़ के जाते एग्जाम से पहले, बट मैंने बता दिया तो शायद आप पढ़ के जाओ और एक दो क्वेश्चन आ जाएं और एग्जाम में आपके मार्क्स आ जाएं और आप क्वालिफाई कर जाओ। तो अगर आप हमें कुछ डोनेट करना चाहते हो तो PhonePe, Google Pay, Paytm number mention है। If you want to donate आप कर सकते हो, नहीं भी करोगे तो कोई बात नहीं, बट अगर आपको बेनिफिट हो रहे हैं Lecture से तो आप कर सकते हो, ठीक है। अब मैं बात करूंगा अपने नोट्स की। एंड में यहां तक अगर आ गए हो तो सबसे पहले मुझे अगर किसी ने, याद रखिएगा, साइंस लिख के अगर मुझे व्हाट्सएप मैसेज किया तो you will get a discount. Okay, अब ये डिस्काउंट क्या होगा ये तो आपको व्हाट्सएप करना पड़ेगा। इस डिस्काउंट से होगा क्या, इस डिस्काउंट से मैं आपको अपने हैंड रिटन नोट्स जो हैं वो सारे प्रोवाइड करने वाला हूं। क्योंकि देखो साइंस तो पढ़ लिया, current affairs तो पढ़ ली, बट पॉलिटी कहां से पढ़ोगे, ज्योग्राफी, ये सब सब्जेक्ट्स कहां से पढ़ोगे। इसके लिए मैंने सारे हैंड रिटन नोट्स अपने निकाले हैं। ये नोट्स आप ऑर्डर कर सकते हो, एक एक करके मैं दिखाता हूँ। ये पॉलिटी का सैंपल था। ओके, नेक्स्ट मैं आपको सैंपल दिखा रहा हूँ, that is art and culture. ये तो आप पढ़ते नहीं हो, इसके तो नोट्स ही नहीं मिलते मार्केट में। आर्ट एंड कल्चर कहाँ से पढ़ें, हैंड रिटन नोट्स है, पॉइंट फ्रेम में है, गो थ्रू कर लोगे, एग्जाम क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो आप इन नोट्स को ऑर्डर कर सकते हो, आर्ट एंड कल्चर, ठीक है। अगला मैं आपको दिखा रहा हूँ that is environment. Environment के नोट्स है, हैंड रिटन नोट्स है, पॉइंट फ्रेम में है। और साइंस एंड टेक मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, science and technology, current affairs कर लिया, ये सब्जेक्ट सारे पढ़ लो एक एक करके, जो मैं आपको बताने वाला हूँ एक एक करके सैंपल में, तो आपका एग्जाम नहीं रुक रहा है। मैं आपको बता दूं, आप जो भी एग्जाम दोगे आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। लेवल आप देख लो, मैंने सारे टॉपिक कवर किया, आप चाहो तो कोई भी टेस्ट सीरीज दे लेना, सारे क्वेश्चन बन जाएंगे साइंस एंड टेक के। ओके, ये है जनरल साइंस के नोट। जनरल साइंस भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये सारे जो मैंने मिशंस बताए ना, सब इसमें लिखे हुए हैं, आप चाहें तो नोट्स ऑर्डर कर सकते हो, प्रॉपरली अपडेटेड है, current affairs वगैरह सब कुछ है। ओके, तो जनरल साइंस बहुत इंपॉर्टेंट है बुकलेट। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो में क्या पढ़ें एंड में समझ में नहीं आता। इकोनॉमिक्स, ये तो किसी को नहीं समझ में आती, सबके ऊपर से चली जाती है। और सोच रहे होगे आप कहीं से इसके नोट्स मिल जाएं properly, class notes hand written, तो तुरंत आपको मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करना है और मैं आपको नोट्स के बारे में डिटेल्स बताऊंगा। ओके, नोट्स आप अपने घर मंगवा सकते हैं, कुरियर करवा सकते हैं, उसके बाद आप इजीली एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। इंडियन ज्योग्राफी, इंडियन ज्योग्राफी बहुत इंपॉर्टेंट है। ज्योग्राफी तो एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता ही है, ठीक है। ये सारे नोट्स आपके घर पे पहुंच जाएंगे, हैंड रिटन नोट्स मैं एक एक करके सैंपल दिखा रहा हूँ, इनकी डिटेल सैंपल आपको देख रहे हैं तो आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, मैं आपको डिटेल सैंपल। Current affairs देखिए, current affairs के पॉइंट फ्रेम, वन लाइनर भी हैं, डिटेल current affairs भी हैं, ये सारी आपको मिल जाएगी। और सारी current affairs के बाद एक बार इसको पढ़ लिया आपने तो इससे ही क्वेश्चन आ रहे हैं। एंड मोमेंट में सारा रिवीजन आपका ये करा देगा। Okay, ancient history, ancient history बहुत डिफिकल्ट होती है, कुछ लोग कहते हैं सर क्या पढ़ें, बहुत डिफिकल्ट लग रहा है, इतना सारा टॉपिक है। तो देखिए इसमें सब पूरा प्रॉपर डायग्राम फॉर्म में, पॉइंट फ्रेम में लिखा है, एक बार गो थ्रू कर लो तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। ओके, नेक्स्ट है मिडाइवल हिस्ट्री, ये भी डिफिकल्ट है। हिस्ट्री तो वैसी बोरिंग लगती है लोगों को, लेकिन मैंने बहुत इंटरेस्टिंग वे में इसके नोट्स बनाए हुए हैं, हैंड रिटन देख रहे होंगे आप, पॉइंट फ्रेम में है, ठीक है। इसका वीडियो भी मैं डाल दूंगा, डिटेल वीडियो, जहां पर आप देख सकते हो। फिजिकल एंड वर्ल्ड ज्योग्राफी, सारे नोट्स याद रखिएगा। फिजिकल ज्योग्राफी भी आजकल इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्वेश्चन बहुत आ रहे हैं। वर्ल्ड ज्योग्राफी मैपिंग वगैरह बहुत इंपॉर्टेंट है, वो सारी मैपिंग यहाँ पर की गई है। ओके, और लास्ट में इलेवन, इलेवन बुकलेट्स है टोटल, ये इलेवेंथ बुकलेट है, that is modern history. Okay, तो मॉडर्न हिस्ट्री के भी सारे पॉइंट्स मेंशन है, एक बार गो थ्रू करके चले जाना। अगर आपके पास नोट्स हैं भी, अलग अलग कोचिंग्स के हैं भी, तो इसको जरूर लो, क्योंकि एक बार आप इसको गो थ्रू करोगे तो आप क्वालिटी एनालाइज कर पाओगे, क्योंकि वो आपके प्रिंटेड नोट्स होंगे। ये मेरे क्लास नोट्स में आपको दे रहा हूं जो कि हैंड रिटन रहेंगे। इनको ऑर्डर करने के लिए आप मुझे तुरंत व्हाट्सएप करो। ओके, आप मेरे एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हो, वहां पर भी अवेलेबल होंगे, तो वहां पर जाकर एक बार नोट्स को आप एक बार ऑर्डर कर सकते हो, मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। और अगर साइंस लिख के मैसेज करोगे तो आपको डिस्काउंट भी मिलेगा। अब वो डिस्काउंट क्या होगा, जब आप व्हाट्सएप करोगे तब आपको पता चलेगा। लेक्चर्स चाहिए इन सारे सब्जेक्ट्स के, जितने मैंने सब्जेक्ट्स बोले, अदर एथिक्स, मेंस के भी सब्जेक्ट्स के आपको लेक्चर्स चाहिए, सो एप्लीकेशन डाउनलोड करो, सारे लेक्चर्स वहां मेरे अपडेटेड अवेलेबल हैं। यूपीएससी की प्रिपरेशन करो, एक बार एप्लीकेशन को डाउनलोड करो यार। अदर्स कोर्सेज की प्रिपरेशन कर रहे हो, जनरल स्टडीज के नोट्स चाहिए, जनरल स्टडीज के लेक्चर्स चाहिए, सब कुछ अवेलेबल है ए टू जेड। कम कॉस्ट में आप ज़्यादा पढ़ सकते हो, instead of spending on lakhs, 10,000, 20,000, 30,000, बहुत कम फीस में आप यहाँ पर तैयारी कर सकते हो। उसके लिए आपको मुझे कांटेक्ट करना पड़ेगा। किस तरह मैं एकदम सिंपल वर्ड्स में पढ़ाता हूँ, एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट, ओके, और आपको इसी पे फोकस करना है। आई होप आप मेरी बात समझ रहे होंगे। याद रखिएगा, क्योंकि आप अदर कोचिंग्स में आप पढ़ रहे हो, बट अगर आपको यूजफुल कंटेंट नहीं मिल रहा है, एग्जाम क्लियर नहीं हो रहा है, तो कोई मतलब नहीं उन कंटेंट्स का। ओके, सो, प्लीज़ आप सही कंटेंट को फॉलो करें, इसलिए मैं यहाँ पर वीडियो बना के आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ओके, वीडियो पसंद आया हो, जहाँ पर आपका साइंस एंड टेक कवर करा दिया हो मैंने, जो आपको सिक्स मंथ का बड़ा टेंशन रहा हो कि सिक्स मंथ को कैसे कवर करूंगा, और ये वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक जरूर करके जाएं, चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं, और प्लीज़ वीडियो को शेयर करें। जितना आप शेयर करेंगे, याद रखिएगा पिछला वीडियो आप लोगों ने शेयर नहीं किया है मेरे एमसीक्यू को, इसलिए मैं अगर आप शेयर नहीं करोगे तो मैं उस लेक्चर्स को आगे कंटिन्यू नहीं करूंगा। आपको वीडियोस को शेयर करना पड़ेगा, चैनल को लाइक करना, वीडियो को लाइक करना पड़ेगा, तभी मैं और ऐसे ही सिक्स सिक्स मंथली, थ्री थ्री मंथली हर टॉपिक पे वीडियोस लाऊंगा। आपके कमेंट्स पढ़ता हूँ मैं, वीडियोस जरूर लाऊंगा। कमेंट करो आप लोग, जो आपको वीडियोस चाहिए वो भी कमेंट करो, उस पर भी वीडियो बनाएंगे। ओके, तो आई होप आप सबके बहुत सारे एग्जाम है, उड़ीसा के एग्जाम्स हैं, जम्मू एंड कश्मीर के एग्जाम्स हैं, यूपी के एग्जाम्स हैं, मध्य प्रदेश के एग्जाम्स हैं, वेस्ट बंगाल के एग्जाम्स हैं। आप लोग रेडी रहिए, क्योंकि तैयारी करके रखो। नोटिफिकेशन आने के बाद तैयारी नहीं करनी होती, पहले से तैयारी करके रखो। कोई डाउट क्वेरी है वो भी आप कमेंट कर सकते हैं। और याद रखिए नोट्स को तुरंत ऑर्डर करो, तुरंत व्हाट्सएप पे साइंस लिख के व्हाट्सएप करिए, आपको डिस्काउंट भी मिलेगा। Okay, thank you and have a nice day.